हेलो फ्रेंड्स, hanvi channel में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज मैं एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। आज मैं आप सभी को दिखाऊंगी कि आप बाजरे की फुली फुली हुई रोटियाँ कैसे बना सकते हैं। आपको मैं बहुत ही आसान टिप्स दूंगी जिससे आप भी एकदम फुली फुली हुई रोटियाँ बना सकते हैं, वो भी मिनटों में। आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी यदि आप इस तरह से bajre ki roti बनाते हैं तो। देखिए, हम बाजरे का आटा लेंगे और उसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हम बाजरे का आटा लगा लेंगे। आप ध्यान रखें कि जब भी आप बाजरे का आटा लगाते हैं तो आपको बाजरे का आटा लगा के नहीं रखना है। जब आप रोटियां बनाते हैं तो साथ के साथ आटा लगा के रोटियां बनाएं और इसमें गर्म पानी का ही यूज करें, क्योंकि बाजरे का आटा बहुत ही जल्दी टूटता है। यदि आप गर्म पानी से आटा लगाते हैं तो आपकी रोटियां बनाने में कोई परेशानी नहीं आएगी। देखिए, ये रोटियां मेरी मम्मी बना रही हैं, उन्होंने ज़्यादा आटा नहीं लगाया है, दो रोटी का ही आटा लगाया है। और इस तरह से दोनों हाथों से बड़ी कर लेंगे लोई को और इस तरह दोनों हाथों से पलट पलट के हम रोटियों को बड़ा कर लेंगे। पहले मुझे भी नहीं आती थी, लेकिन धीरे-धीरे मैंने भी बहुत बार ट्राई किया है, तब जाके मुझे bajre ki rotiyan आई हैं। अब मैं बहुत ही अच्छी bajre ki rotiyan बना लेती हूँ और मेरी गैस के ऊपर भी रोटियाँ बिल्कुल फूली हुई आती है। कभी मैं आपके साथ गैस पे bajre ki roti कैसे बनाते हैं वो वीडियो भी ज़रूर शेयर करूँगी। देखिए, एकदम बिल्कुल गोल रोटी हुई है और इसमें हमने बेलन का बिल्कुल भी यूज नहीं किया है, क्योंकि बेलन से bajre ki roti कभी भी बनती नहीं है, इसी तरह हाथ से बनती है। और देखिए, ये इस तरह का चूल्हा है। गांव में सब चूल्हे पे ही रोटी बनाते हैं। चूल्हे की रोटी खाने के बहुत ही फ़ायदे हैं। यदि किसी को गैस की प्रॉब्लम होती है तो वो चूल्हे का खाना खाना स्टार्ट कर दे, उसको उसमें राहत मिलेगी। और इस तरह से दोनों तरफ से रोटियों को सेक लेंगे अच्छे से। और जो ये आँच होती है, जो ये साइड में लकड़ियों से मम्मी जी कर रही है, इस पे हम रोटियों को सेकेंगे चारों तरफ से, जि-, जिससे हमारी रोटियां बहुत ही अच्छी सिक के तैयार होगी। अब देखिए, दूसरी रोटी का आटा भी लग चुका है और इसे भी मम्मी बड़ा कर लेगी हाथ से।
माँ के हाथ का बना हुआ खाना है कि तो होड़ी नहीं हो सकती है बिल्कुल भी। यदि आपके पास एक तरफ छप्पन भोग हो और एक तरफ माँ की रोटी और चटनी हो तो आप चटनी रोटी भी खाएँगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे छप्पन भोग खा लिया। ये बात वही समझ सकता है जो अपनी माँ से कहीं दूर रह रहा हो और उसको बहुत मिस करता हो। देखिए, रोटी सिक चुकी है। अब हम चूल्हे में इस तरह से इसको साइड में खड़ा कर देंगे क्योंकि इसके नीचे भी आँच है और साइड से भी आँच लगती है। और ये देखना एकदम से फूली फूली ही हुई रोटियाँ मिलेंगी। देखिए, दूसरी रोटी भी बड़ी कर ली गई है। अब हम इसे भी तवे पे रख देंगे और देखिए ये रोटी फूल चुकी है और चूल्हे पे बहुत ही जल्दी खाना बन के तैयार होता है। ऐसा नहीं है कि चूल्हे पे देर लगती है, बस आपको बनाना आना चाहिए क्योंकि <laughs> एक्सपीरियंस तो एक्सपीरियंस होता है और वो ऐसे नहीं आता है। जब आप एक चीज़ शिद्दत से करते हैं तो वो आपको ज़रूर आता है। <laughs> और देखिए ये bajre ki roti बन चुकी है, है ना, बिल्कुल सिंपल और आसान। तो आप सब भी ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। और मुझे यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए। देखिए हमारी फूली हुई bajre ki roti तैयार है और इस पर रखेंगे हम नूनी घी। इंग्लिश में सब बटर कहते हैं, बट है ये नूनी घी, हरियाणा में ऐसे बोलते हैं।